जोहार साथियों, आज हम लोग उग्रवादी आंदोलन या क्रांतिकारी आंदोलन जो कि झारखंड में हुआ था उसको देखने वाले हैं। और ये बेसिकली आपका जो कांग्रेस का स्थापना हो गया था अठारह में, ठीक है। तो अठारह के बाद कांग्रेस वाला अपना नरम दलीय तरीका से मतलब अंग्रेजों के साथ प्रार्थना करता है, पिटीशन वगैरह लिखता है और कुछ सुधार करने का कोशिश करता है, ठीक है। लेकिन उससे खास सुधार कुछ हो नहीं रहा था। अब जब उसमें सुधार नहीं हो रहा था तो अब यहाँ जो युवा लोग मतलब का जो पेशेंस या जो धैर्य वो टूट रहा था, ठीक है। क्योंकि जो ज़्यादा उम्र वाला उसका धैर्य तो मतलब मेंटेन रहता है, ये जो युवा लोग उसका धीरज टूट रहा था, तो ये लोग सोचता है कि चलो मार धाड़ वाला तरीका से काम करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। लेकिन उसी जगह पे वहाँ पे दो तरीके से चल रहा था। एक था कांग्रेस का गरम दल वाला चल रहा था, ठीक है, और जिसको हम लोग कहते हैं गरमपंथी वाला, एक मिनट, गरमपंथी वाला कहते हैं, ठीक है। एक नरमपंथ है, एक गरमपंथ है कांग्रेस में, ठीक है। तो उसमें गरमपंथी कहते थे, जिसमें आपका तिलक है, अरविंद घोष वगैरह आते थे, ठीक है। अब बाकी ये उग्रवादी, तो उग्रवादी में जो सबसे फेमस है वो आपका भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद वगैरह फेमस है, लेकिन मारधाड़ वाला तरीका से लोग काम को करता था वैसे, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कि भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद तक अभी नहीं पहुंच रहे हैं। अभी क्या कर रहे हैं कि जो शुरुआती दौर है, जब स्वदेशी आंदोलन वगैरह चल रहा है, उस समय से लेके 1930-32 तक क्या होगा उस चीज़ को हम लोग यहाँ देखेंगे, ठीक है। और वैसे भी आपको झारखंड में जो उग्रवादी चरण है ये बेसिकली पूरे भारत में देखेंगे तो तीन चरण में चला है, लेकिन और तीन भी हाँ कहिए तीन चरण, लेकिन जो झारखंड में चला वो सिर्फ दो चरण चला है, पहला चरण और दूसरा चरण, ठीक है। पहला चरण चलता है 1905 से लेकर 1917 के आसपास के आसपास तक, ठीक है। और दूसरा चरण चलता है आपका, आपका करीब तेईस चौबीस आसपास स्टार्ट होता है और फिर आपका करीब बत्तीस के आसपास तक चलता है। फिर उसके बाद बहुत घट जाता है, चिटपुट होता है, छिटपुट होता है, लेकिन बहुत घट जाता है उसके बाद। मेनली जो क्रांतिकारी आंदोलन चला है देश में वो पहला चरण और दूसरा चरण में ही चला है वैसे, ठीक है। और जब देश में ठीक ठाक चल रहा था तो उस समय भारत झारखंड में भी चल रहा था कुछ कुछ चरण, मतलब आंदोलन वाला काम चल रहा था, ठीक है। और यहाँ पे आपको कुछ कुछ चीजें एक साथ हो रहा था, ठीक है। हम दिखाना चाहेंगे क्योंकि देखिएगा तो समझ में आएगा कि कैसे क्या क्या चल रहा था वैसे, ठीक है। एक साइड देखिए कि अठारह से दो मतलब 1900 में आपका बिरसा मुंडा आंदोलन कर रहे हैं, ठीक है। 1914 के बाद से आपका जतरा भगत लोग आंदोलन कर रहा है, ठीक है। उन्नीस सौ उन्नीस सौ बत्तीस के आसपास में, तीस बत्तीस में आपका हरि बाबा आंदोलन चल रहा है, ठीक है। इधर देखिए बिरसा मुंडा का चल रहा है, यहाँ जतरा भगत का चल रहा है, यहाँ हरि भगत का चल रहा है झारखंड में, ठीक है। तो ये तीन आंदोलन आपको उसी पीरियड के काल में आपको ये उसी के कहिए बीच में तो आपको ये क्रांतिकारी आंदोलन भी दिखाई देगा। पहला चीज है। दूसरा चीज देखिए कि कांग्रेस का स्थापना होता है आपका अठारह सौ पचासी में, ठीक है। और ये इसका जो नरम दलीय पीरियड चलता है ये 1905 तक चलता है। यहाँ से 1905 से लेके 1917 तक आपका गरम दल वाला चलने लगता है, ये गरमपंथी वाला, ठीक है, जो अरविंद घोष, लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक वगैरह इसमें थे, ठीक है। तो ये नरम दलीय वाला भी चल रहा है, गरम दल वाला भी चल रहा है, क्रांतिकारी वाला भी चल रहा है, ठीक है। बीच बीच में जैसे क्या कहते हैं जो एक पॉपअप करता है ना, उस तरह से आपका जो आदिवासियों का भी आंदोलन चल रहा है, ठीक है। और उसी समय एक चीज़ और देखिएगा कि यहाँ पे देश में मजदूरों का भी आंदोलन चलता है और आपके किसानों का भी आंदोलन चलता है। तो किसानों का आंदोलन चल रहा है, मजदूरों का आंदोलन चल रहा है, क्रांतिकारियों का आंदोलन चल रहा है, आदिवासियों का आंदोलन चल रहा है, गरम कांग्रेस का गरमपंथियों का चल रहा है, कांग्रेस का नरमपंथियों का भी चल रहा है। कांग्रेस दो धड़े में, एक नरमपंथ और एक गरमपंथ, ठीक है। तो सबका आंदोलन चल रहा है, ठीक है। तो उसी बीच में आपका एक क्रांतिकारियों का भी आंदोलन चला था और झारखंड में क्या क्या किया था उस चीज को इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। पहला चीज। दूसरा है कि झारखंड का कुछ कुछ इलाका था वहाँ पे क्रांतिकारी के आंदोलन आपका ज़्यादा हुआ था और कुछ जगह बहुत कम हुआ था। जैसे पलामू डिस्ट्रिक्ट में देखेंगे तो ना के बराबर आपको कोई एक्टिविटी दिखाई देगा वैसे, मतलब जो बुक में मिला है बुक के आधार पर हम बता रहे हैं, ठीक है। बाकी मानभूम के इलाका में भी कोई ना के एक्टिविटी कोई खास हम लोग को नहीं मिलता है वैसे बुक्स में कि वहाँ कुछ खास हुआ था वैसे, ठीक है। तो पलामू में नहीं मिलेगा और आपको मानभूम में नहीं मिलेगा। पलामू में सिर्फ एक चीज़ मिलेगा, ये गया षड्यंत्र केस हुआ था, गया में तो लूट वगैरह हुआ था, तो वहाँ का कुछ अब जो लूटने वाला था वो लोग आ गया था पलामू का डाल्टनगंज, वहाँ पे सिर्फ गिरफ्तारी ही हुआ था, कांड वहाँ कुछ नहीं हुआ था वैसे, ठीक है। तो पलामू वाला साइड हो जा रहा है, मानभूम वाला साइड हो जा रहा है। बाकी जो बचा चार जिला, तो वहाँ पे देखते हैं, एक संथाल परगना, दूसरा आपको हजारीबाग, तीसरा रांची और चौथा सिंहभूम। ये चार जगह में मेनली आपको दिखाई देगा, ठीक है। और एक और एक सामान्य चीज़ तो चीज़ है, जनरलाइज चीज़ है कि ये सब जो जहाँ जहाँ हो रहा था क्रांतिकारी आंदोलन, वहाँ पे बंगाली लोग काफ़ी हावी था इस आंदोलन में, ठीक है। अब इसका भी लॉजिक अगर लॉजिकली देखा जाए तो इसको ऐसे देख सकते हैं कि सबसे पहले जो इंग्लिश एजुकेशन है, जो जो विदेशी पढ़ा लिखा है या जो मॉडर्न एजुकेशन कहिए, वो जो मिला था वो बंगालियों को ही मिला था, क्योंकि सबसे पहले गुलाम भी वही इलाका बना था, तो सबसे पहले एजुकेशन, मॉडर्न एजुकेशन भी वही लोग को मिला, तो सबसे पहले जागृति भी वहीं पे आया। अब जागृति भी आया तो आप कांग्रेस वाले आंदोलन में भी देखते हैं पहला अध्यक्ष आपका बनर्जी बनते हैं, ठीक है, डब्ल्यू सी बनर्जी। तो अब आपको दिख रहा है बंगाली लोग कैसे वहाँ पे चल रहा है। और बाकी क्रांतिकारियों का भी देखते हैं तो वहाँ पे बंगाली लोग शुरुआती दौर में काफ़ी रहेगा। और ये जो क्रांतिकारी आंदोलन शुरू हुआ था उसमें, इसमें दो चीज का बेसिक एक इन्फ्लुएंस कहा जाता है, जो प्रभाव कहा जाता है, वैसे डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट प्रभाव टाइप का कुछ है, ठीक है। कुछ तो एक आपका आनंद मठ जो कि बंकिम चंद्र चटर्जी आपका बुक लिखे थे, उसका कुछ हद तक प्रभाव कह सकते हैं वैसे, क्योंकि वहाँ कुछ एक आंदोलन का एक चर्चा किया गया था उस बुक में तो मैं भी थोड़ा बहुत उससे इंस्पायर्ड हो, पहला चीज़। और दूसरा स्वामी विवेकानंद का जो भाषण वगैरह होते थे उसका भी थोड़ा बहुत अंश कर सकते हैं। बाकी डायरेक्ट लोग कभी ये हथियार उठा के क्रांति करने की बात नहीं किया था वैसे, मतलब स्वामी विवेकानंद तो खासकर जहाँ तक मुझे पता है कि वैसा नहीं किया था, ठीक है। चलिए अब उसी से ये लोग बंगाल में आपका अनुशीलन समिति नाम का एक संगठन चलाता है, एक पत्रिका वगैरह भी निकालता है आपका युगांतर पत्रिका वगैरह, ठीक है। और उसी में कुछ कुछ जो नेता लोग तो लोग शामिल था, कुछ या आपको बारिंद्र कुमार घोष है, भूपेंद्र नाथ दत्त है, अरविंद घोष है, या फिर कुछ और मिलेंगे, ठीक है। तो वही लोग वहाँ से निकलते हैं और धीरे धीरे वो लोग अपना जो विचार क्षेत्र है वो फैलता भी तो है, कभी विचार को तो रोक नहीं सकते, फैलता है। और फैलता है तो झारखंड के इलाका में भी वो लोग आता है। और झारखंड के किस किस इलाके में आया तो सिंहभूम के इलाका में खासकर क्या है, बहुत अच्छे तरीके से आता है वैसे, ठीक है। रांची में आता है, हजारीबाग में आता है, और सबसे अच्छा से जो इन्फ्लुएंस हुआ था वो आपका जो संथाल परगना के इलाका। अब संथाल परगना में अब साहेबगंज और दुमका और गोड्डा को मत ज़्यादा जोड़िएगा वैसे, मेनली जो साहेबगंज के इलाके में था तो आपका देवघर के इलाका में था, ठीक है। और नहीं साहेबगंज के इलाका बोल रहे हैं, संथाल परगना के इलाका में आपका देवघर के इलाका में था, क्योंकि देवघर भी संथाल परगना डिस्ट्रिक्ट में ही पहले पड़ता था वैसे, ठीक है। तो ये चार जगह आपका आया था, मतलब उग्रवादी आंदोलन या जो मार धाड़ वाला जो है वो, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका पहला चीज़। दूसरा चीज़ होता है कि चलिए आपका अब कहाँ कहाँ क्या क्या हुआ था वैसे, तो होने में कि रांची में आपका तीन चीज़ हुआ था, ठीक है। तो सब जगह करीब करीब तीन चीज़ मिलेगा, मतलब तीन डिस्ट्रिक्ट में तीन चीज़ मिलेगा मेन चीज़, और बाकी जो आपका संताल परगना है वहाँ पे पाँच छः चीज़ मिलेगा वैसे, ठीक है। तो रांची में आपको जो तीन चीज़ क्या क्या था, तो पहला तो यहाँ के गणेश चंद्र घोष यहाँ पे उग्रवादी आंदोलन को शुरू किया था यहाँ पे रांची में गणेश चंद्र घोष, ठीक है। तो इसको ऐसे याद करते हैं चैप्टर के हिसाब से कि अब जैसे इन जनरल देखते हैं जो हिंदुओं का जो पूजा होता है तो गणेश पूजा और गणेश स्तुति वगैरह से ज़्यादा शुरू होता है वैसे, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखिए तो ये भी जो शुरू हो रहा है वो गणेश से शुरू हो रहा है। गणेश चंद्र घोष आपका क्रांतिकारी आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे और यहाँ शुरू हो रहा है। वैसे इस चैप्टर का जो अंत है ना वहाँ पे भी आपको गणेश मिलेगा, वहाँ गणेश चंद्र घोष नहीं है, वहाँ गणेश प्रसाद वर्मा है, ठीक है। लास्ट में मिलेगा गया शरीयत केस के हिसाब से गणेश चंद्र वर्मा है, और शुरू में यहाँ पे क्या है गणेश चंद्र घोष, इस चैप्टर का शुरुआत हो रहा है गणेश से, ठीक है। तो गणेश कहाँ किए थे, तो रांची में किए थे गणेश चंद्र घोष, आपका क्रांतिकारी आंदोलन का नेतृत्व किए थे आपका रांची में, पहला हुआ, ठीक है। और दूसरा चीज होता है कि रांची का एक बटालियन था, ठीक है, आर्मी बटालियन था जो सैनिक वाला, तो वहाँ का बहुत सारा ब्राह्मण सैनिक लोग था, वो लोग का सहानुभूति था, या जो थोड़ा बहुत एक्टिविटी भी कर लीजिए कि वो लोग का ये था कि वो लोग क्रांतिकारी आंदोलन के साथ सहानुभूति था, वैसे मिली सहानुभूति कर सकते हैं वैसे, ठीक है। तो एक था तो रांची में बटालियन कौन सा था? तो जहाँ तक मेरा जानकारी है कि सिर्फ और सिर्फ रामगढ़ बटालियन था, जो कि डोरंडा के इलाका में था वैसे, ठीक है। तो इसलिए कह सकते हैं कि रामगढ़ बटालियन में कुछ आदमी ब्राह्मण लोग था जो कि इसका समर्थन करता था क्रांतिकारी आंदोलन का, ठीक है। और तीसरा चीज़ ये है कि जो कलकत्ता में आपका बेलूर मठ है, जो कि आपका रामकृष्ण मिशन वाला या फिर जो स्वामी विवेकानंद जो स्थापना किए थे, तो उस इलाका से भी कुछ लोग आता था यहाँ पे और यहाँ पे रहता था और विचार को फैलाने का कोशिश करता था। तो रांची में तीन चीज, एक गणेश चंद्र घोष आपका शुरू किए थे, दूसरा कि आपका बेलूर मठ से कुछ आदमी लोग रहता था, और तीसरा जो रामगढ़ में बटालियन था उसका कुछ ब्राह्मण सैनिक लोग इस जो क्रांतिकारी आंदोलन है उसका समर्थन करता था। रांची में तीन चीज हो गया, ठीक है। अब देखते हैं कि हजारीबाग, तो हजारीबाग में भी आपको तीन चीज मिलेगा, ठीक है। तो हजारीबाग में होता है कि हजारीबाग का ही इलाका था पहले आपके गिरिडीह जिला, ठीक है। हजारीबाग में आपका करीब चार या पांच जिला आएगा, रुकिए देखते हैं। एक आपको चतरा आ जाएगा, एक हजारीबाग आ जाएगा, एक आपका रामगढ़ आ जाएगा, एक आपका गिरिडीह आ जाएगा, कोडरमा भी आएगा, हाँ ठीक है, पांच। तो पांच जिला था पहले आपका हजारीबाग जिला के अंतर्गत ही था वैसे, एक एक करके धीरे धीरे अलग हो जाएगा वैसे, ठीक है। उस समय हजारीबाग जिला में गिरिडीह भी आता था और गिरिडीह में आपका दो चीज हुआ था, ठीक है। पहला चीज हुआ था कि वहां पे एक पर्चा चिपकाया गया था, आपका जो पोल सब होता है ना, पोल सब में आपका पर्चा चिपकाया गया था। अब पर्चा क्या था कि आपका आवर्स मतलब स्वाधीन भारत नाम से पर्चा चिपकाया गया था, ठीक है। इसको शायद लिखा हुआ होगा, हाँ, आवर स्वाधीन भारत शीर्षक से आपका पर्चा चिपकाया गया था खंभों पर, ठीक है। और खंभों पर चिपकाया गया था और उसको बंगाल से लाने वाला था आपका जीवन क्रिस्टो राय, ठीक है, और चिपकाने वाला था निर्मल चंद्र बनर्जी, ठीक है। तो जीवन क्रिस्टो राय आपका लाया था बंगाल से और चिपकाया था कौन? निर्मल चंद्र बनर्जी, ठीक है। कुछ बुक्स में आपको क्रिस्टो राय ही मिलेगा, तो इसको याद करने में क्रिस्टो से ज्यादा अच्छा सुविधाजनक है वैसे, ठीक है, कि क्रिस्ट यानी क्राइस्ट को जोड़ सकते हैं। क्राइस्ट का जीवन कैसा था? तो निर्मल जीवन था, क्राइस्ट और निर्मल आ जाएगा तो भी कर सकते हैं वैसे। और बाकी आप जीवन क्रिस्टो राय याद, और कुछ बुक में वैसे आपको सिर्फ क्रिस्टो राय मिलेगा, ठीक है। तो इस चीज को नोट कीजिएगा कि जीवन क्रिस्टो राय ही आपका क्रिस्टो राय है वैसे, ठीक है, जीवन क्रिस्टो राय ये लाएं और ये चिपकाएं। तो ग्रिड में पहला हुआ कि पर्चा चिपकाया गया, ठीक है। और दूसरा चीज आपका ये होता है कि वहां पे एक अभ्रक खान का एक मालिक था, उसका नाम था आपका मनोरंजन गुह ठाकुरता, ठीक है, मनोरंजन गुह ठाकुरता उनका नाम था। रुकिए उनको दिखा दे रहे हैं, ये मनोरंजन गुह ठाकुरता उनका नाम था। और ये अभ्रक कहिए या माइका कहिए इंग्लिश में, या अभ्रक कहिए, कुछ जो कर लीजिए, जहां जो जिस बुक में जैसा मिल जाए, ठीक है। तो इसका एक मालिक था और ये भी क्रांतिकारी गतिविधियों में कुछ हद तक पार्टिसिपेट करता था, ठीक है। तो मनोरंजन एक ऐसा नाम है कि आराम से याद हो जाएगा। मनोरंजन तो बहुत कॉमन नाम है वैसे, नाम कॉमन नहीं है लेकिन ये वर्ड बहुत कॉमन है, तो आराम से याद हो सकता है कि मनोरंजन, तो मनोरंजन कौन ज़्यादातर करता है, तो मालिक लोग खास करके ज़्यादातर मनोरंजन करता है, पैसा ज़्यादा है तो मनोरंजन भी ज़्यादा कर रहा है, ठीक है। तो उस हिसाब से भी इसको याद सकते हैं कि मनोरंजन गु ठाकुरता आपका गिरिडीह में एक प्रमुख क्रांतिकारी थे, ठीक है। इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि अबरक खान का मालिक है, आप अमीर होके भी इस आंदोलन में शरीक हो रहे हैं वैसे, ठीक है। इन जनरल जो होता है, जो बिजनेसमैन होता है, ये मार धाड़ वाला चीज में शरीक नहीं होता है, लेकिन ये थे तो थोड़ा डिफरेंट है, तो इनको याद करना थोड़ा सा बनता है वैसे, ठीक है। चलिए आगे इनका देखते हैं और चीज कि जो संत कोलंबा कॉलेज है, ठीक है, या संत कोलंबाज कॉलेज है, ठीक है, ठीक है, किस जगह मिलेगा आपको सेंट कोलंबस कॉलेज, ठीक है, सेंट कोलंबस भी मिलेगा, सेंट कोलंबाज भी मिलेगा और सेंट कोलंबा कॉलेज भी मिलेगा, वैसे है एक ही चीज वैसे, ठीक है। और एक्चुअली इंटरनेट में सर्च कीजिए तो वहाँ पे जो गूगल वगैरह में दिखता है वो सेंट कोलंबाज कॉलेज है, कोलंबस नहीं है, कोलंबाज है, कोलंबा भी नहीं है, बाज है, ठीक है, कोलंबाज कॉलेज है, ठीक है। तो सेंट कोलंबा यहाँ लिखा हुआ है, सेंट कोलंबाज होगा। सेंट कोलंबाज कॉलेज का कुछ स्टूडेंट लोग क्रांतिकारी गतिविधियों में शरीक होता था या साथ दिया करता था ये लोग, ठीक है। उसमें से एक था आपका राम विनोद सिंह, ठीक है, राम विनोद सिंह, ठीक है, ये भी उसी में शारिक हुआ करते थे, लेकिन एक और इनका गिरफ्तारी हो जाता है, ठीक है। और जब इनके गिरफ्तार कर लेता है अंग्रेज सरकार, तो वहां पे होता है कि जो स्टूडेंट लोग तो विरोध करता ही करता है, बाकी जो कांग्रेस का भी दो इंपॉर्टेंट सदस्य था वो भी इस, इनके अरेस्ट का विरोध किया था, ठीक है। एक था अगर बजरंग सहाय और दूसरा था कृष्ण बल्लभ सहाय, ठीक है। के बी सहाय हजारीबाग में बहुत फेमस थे वो, ठीक है, और बजरंग सहाय भी अपने आप में ठीक ठाक फेमस थे, ठीक है। और ये दोनों हजारीबाग के लीडर थे वैसे, ठीक है। बजरंग सहाय और कृष्ण बल्लभ सहाय दोनों इसका विरोध करते हैं, पहला चीज। दूसरा यहाँ पे एक चीज और है कि जो राम, ये राम विनोद सिंह थे, इनको हमको हजारीबाग का जतिन बाधा भी कहा जाता है, ठीक है। जतिन बाधा लिखा हुआ है, हम लिखा हुआ है, ये बाधा नहीं होगा, ये बेसिकली बाघा है ये, ठीक है, बाघा, ठीक है, बाघा नहीं, हाँ ये बाघा हो गया, ठीक है। बाघा इसलिए कहा था ना क्योंकि ये कुछ वीरता टाइप का कुछ किए होंगे तो इनके बाघा कहा गया था, पहला चीज। अच्छा, इसके पीछे का हिस्ट्री में जाते हैं कि जतिन बाघा क्यों कहा है, तो जतीन्द्र नाथ मुखर्जी थे एक, ठीक है, ठीक, जतीन्द्र नाथ मुखर्जी थे, ये आपका अनुशीलन समिति से जुड़े हुए एक नेता थे, ठीक है। और ये एक बार गांव गए थे, गांव में इनका एक शेर से मुकाबला, गांव शेर में आदमपुर घूम रहा था तो शेर से इनका मुकाबला हुआ था और ये एक छुरा से शेर को मार दिया था। अब एक इंसान सोचे शेर को मारा था तो ये कितना वीरता का काम था, ठीक है। और चूंकि वीरता का काम किए थे इसीलिए इनके नाम से जतिन बाघा इनको कहा जाने लगा, जतिन बाघा, ठीक है, बाधा नहीं है ये बाघा है, ठीक है, बाघ से बाघा, ठीक है। अब चूंकि ये और इन और चूंकि उनको जतीन्द्र नाथ मुखर्जी को जतिन बाघा बंगाल में खास करके कहा जा रहा था, ठीक है, या क्रांतिकारी आंदोलन में भी कहा जाएगा, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भी उनको जतिन बाघा कहा गया है। तो उसी तरह से हजारीबाग का जतिन बाघा कौन हो गए? तो ये हो गया आपका राम विनोद सिंह, ठीक है। चलिए, तो हजारीबाग के इलाका में आपका ये तीन काम था। पहला वाला हो गया जीवन कृष्ण राय जो लाए थे और चिपकाया वगैरह था, वो काम हो गया। दूसरा मनोरंजन गु ठाकुरता वाला हो गया कि अबरक खान का मालिक होकर भी क्रांतिकारी गति में भाग ले रहे थे। और तीसरा हो गया राम विनोद सिंह को आपको अरेस्टिंग होता है और इनका <clears throat> विरोध भी किया जाता है। और बाकी है कि क्या कहते हैं इनको जतिन बाघा कहा जाता था हजारीबाग। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पूछा भी जाता है वैसे, तो इसीलिए इसको याद जरूर रखिएगा कि हजीर बा हजारीबाग का जतिन बाघा कौन थे, तो आपका राम विनोद सिंह थे वैसे, ठीक है। चलिए, अब इसके बाद आता है आपका सिंहभूम में क्या हुआ था। सिंहभूम में भी आपको करीब करीब आपको तीन चीज दिखाई देगा, ठीक है। पहला चीज ये है कि आपका जो दुर्गा दास बनर्जी, दुर्गा दास बनर्जी आपका टाटा कंपनी में काम करते थे, क्योंकि सिंहभूम में ही टाटा वाला इलाका पड़ता था, ठीक है। तो वहाँ काम करते थे और क्रांतिकारियों को सपोर्ट किया करते थे। ये भी क्वेश्चन आता है कि ऐसा कौन सा कर्मचारी था जो टाटा कंपनी में काम करता था और क्रांतिकारी आंदोलन का सपोर्ट करता था, ठीक है। तो दुर्गादास बनर्जी बहुत फेमस थे। इसके अलावा एक और आदमी थे, ये ढाका से आए हुए थे और टाटा कंपनी में काम करते थे, और वो थे आपके सुरेंद्र कुमार राय, ठीक है। सुरेंद्र कुमार राय आपका टाटा कंपनी में काम करते थे और क्रांतिकारियों का सपोर्ट करते थे। यहाँ दो मिल रहा है, एक दुर्गादास बनर्जी और एक सुरेंद्र कुमार राय, ठीक है। वैसे लिखा हुआ मिल जाएगा वैसे, ठीक है। ये संथाल परगना में देखिए कहा गया, हम्म संथाल परगना, हाँ ये सिंहभूम यहाँ पे देखिए, ये आपका दुर्गादास बनर्जी, ठीक है, जो क्रांतिकारियों से गहरा संबंध था, ठीक है। और दूसरा है कि आपका सुरेंद्र कुमार राय जो कि टाटा कंपनी में कार्य कर रहा है और ये सहयोग कर रहा है। तो दो टाटा कंपनी में काम करने वाला। अच्छा, टाटा कंपनी में काफी लोग काम करता है, तो बहुत लोग था काम करने, उसमें कुछ लोग ऐसा था जो कि क्रांतिकारियों का सहयोग करता था। इसीलिए अंग्रेज सरकार टाटा कंपनी को चेतावनी भी दिया था कि अब जिसको भी नियुक्ति कर रहे हैं सबका जांच परख करके उनकी नियुक्ति कीजिए, वरना फिर बाद में आपको घाटा हो सकता है वैसे, ठीक है। और बाद में जब हम लोग असहयोग आंदोलन देखेंगे उस समय देखेंगे भी वैसे कि कुछ लोगों को अपना काम से निकाल भी दिया था, ठीक है, क्योंकि अंग्रेज सरकार का दबाव था तो टाटा कंपनी कुछ आदमी को काम से भी निकाल दिया था वैसे, ठीक है। लेकिन वैसे ये लोग को नहीं निकाला था, ठीक है। ये दो हो गया। और तीसरा चीज है कि सिंहभूम के इलाका में ही एक आदमी था का अमरनाथ मुखर्जी शायद था, ठीक है। तो उसी का एक भाई था गिरीन्द्र नाथ मुखर्जी, ठीक है, ये गिरीन्द्र नाथ मुखर्जी है ये, ठीक है। इसका भाई है अमरनाथ मुखर्जी, वो मोस्ट वैल्यू टाटा कंपनी में काम करते होंगे, ठीक है। तो उनका ये भाई उनके पास आते रहता था, आते रहता था, तो ये यहाँ पे क्रांतिकारी जो सोच था उसका प्रचार प्रसार करते रहते थे। क्या है? गिरीन्द्र नाथ मुखर्जी, ठीक है। ये 1902 के आसपास में ये आपका अमेरिका और जापान जाते हैं, ठीक है, अमेरिका और जापान जाते हैं और वहां से भारत क्रांतिकारी साहित्य को भेजते हैं, ठीक है, क्रांतिकारी किताबें भेजते हैं जिसमें उसके क्रांतिकारियों का सोच और कैसे करना चाहिए वगैरह, तो वो सब बताया गया था, तो उसको वहाँ से भेजते हैं, क्योंकि अंग्रेज सरकार यहाँ पे वैसा किताब छपने नहीं देता, तो बाहर से लाके वो यहाँ से प्रचार करने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, ठीक है। अमेरिका और जापान गए और क्रांतिकारी साहित्य को भेजे हैं। कौन? गिरीन्द्रनाथ मुखर्जी, पहला। दूसरा है कि यही गिरीन्द्रनाथ मुखर्जी न्यूयॉर्क में एक बार कहते हैं कि भारत में जो स्वतंत्रता आएगा वो रक्त रंजित क्रांति से ही आएगा, ठीक है। ये देखिए इधर, रक्त रंजित क्रांति से ही स्वतंत्रता हासिल हो सकता है भारत को। कौन कहा है? गिरीन्द्रनाथ मुखर्जी कहते थे। कहाँ कहते हैं? तो आपका न्यूयॉर्क में कहते हैं। न्यूयॉर्क कहाँ है? अमेरिका में, ठीक है। चलिए, तो ये तीन चीज था जो आपका सिंहभूम के इलाका में था। अब उसके बाद आता है कि आपका संथाल परगना के इलाका में, ठीक है। तो संथाल परगना के इलाका में है कि दोनों लोग यहाँ पे एक्टिव था, मतलब एक तरह से जो उग्रवादी जो जो मारधाड़ वाला था वो भी एक्टिव था, और दूसरा कहिए जो आपका गरम दलिए वाला वो भी एक्टिव था। गरम दल वाला कम था वैसे, जैसे अरविंद घोष को कहिए तो गरम दल में थे, लेकिन वो भी काफ़ी बार आपका आते थे देवघर में और यहाँ काफ़ी लंबे समय तक रुकते भी थे वैसे। तो मिली वो अरविंद घोष से खास करके ज़्यादा जुड़ा हुआ चीज़ है ये गरम दल वाला फेज, ठीक है। बाकी जो क्रांतिकारियों वाला है तो उसका भी हम लोग देखते हैं वैसे, ठीक है। तो क्रांतिकारियों में अभी जैसे कुछ शुरुआत में बताए थे कि अनुशीलन समिति बंगाल में बहुत फेमस था वैसे, युगांतर मैगजीन ये लोग निकालता था, तो वो जो वो उसका जो नेता लोग था वो लोग आपका देवघर आते रहता था, ठीक है। बेसिकली था क्या कि देवघर के इलाका में बहुत सारा बंगाली लोग अपना अपना बंगला बनाए हुए था। और बंगला क्यों था? क्योंकि अब यहाँ पे सर, बंगाल सरकार अंग्रेज सरकार के नीचे मान काम कर रहे हैं, अब काम कर रहे हैं तो जाहिर है कि घर भी यहीं बनाइएगा, तो पढ़ा लिखा बंगाली लोग यहाँ घर बनाया हुआ था। अब उसका बच्चा कहिए जो कहिए, तो ये लोग क्योंकि पढ़ा लिखा परिवार का था, चीज़ों को समझ रहा था, राजनीतिक महत्व का महत्वाकांक्षा भी था, तो ये लोग इस तरह का गतिविधि क्रांतिकारी गतिविधियों में भाग ले रहा था, ठीक है। तो उसी में था आपका भूपेंद्र नाथ दत्त, वारिंद्र कुमार घोष, ठीक है, और राजनारायण बोस, ये तीन प्रमुख थे जो कि आपको झारखंड आते जाते रहते थे यहाँ पे। और तो और देवघर का रोहिणी ग्राम में आपका रुका भी करते थे। रोहिणी ग्राम याद कीजिए अठारह सौ संतावन का क्रांति भी आपका देवघर इलाके में रोहिणी ग्राम से ही शुरू हुआ था। रोहिणी ग्राम से अठारह सौ संतावन का क्रांति शुरू हुआ है। रोहिणी ग्राम में ये जो क्रांतिकारी लोग हैं वो लोग भी वहां पे आकर रुकता था हॉस्टल वगैरह में, ठीक है। कुछ तो था कि जो वारिंद्र कुमार घोष या अरविंद घोष का एक घर था किराए में लिया हुआ, तो वहां पे वो लोग रुकता था, या फिर एक वहाँ सिल्स लॉज था, ठीक है, या सिल का घर कर लीजिए, सिल्स का घर या सिल्स लॉज, ठीक है, वहां पे भी लोग रुका करता था वैसे, ठीक है। तो देखेंगे वैसे कैसे आगे चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये लोग आता था, ये लोग बारीन्द्र कुमार घोष, भूपेंद्र नाथ दत्त और राजनारायण बोस, ठीक है। तो राजनारायण बोस के बारे में तो बहुत उल्लेखनीय नहीं पता है वैसे, लेकिन जो बारीन्द्र कुमार घोष थे ये आपका अरविंद घोष के भाई थे, ठीक है, एक फेमस पर्सनैलिटी से जुड़ गए अरविंद घोष के भाई बारीन्द्र कुमार घोष, ठीक है। अब उसके अगर भूपेंद्र नाथ दत्त हैं तो भूपेंद्र नाथ दत्त कौन है? तो स्वामी विवेकानंद के भाई हैं। तो स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम क्या था? नरेंद्र नाथ, ठीक है। तो उन्हीं से आता है आपका भूपेंद्र नाथ दत्त। ये नरेंद्र नाथ दत्त थे वो, ये भूपेंद्र नाथ दत्त उनके छोटे भाई थे वैसे, ठीक है। तो वो आया, तो ये भूपेंद्र नाथ दत्त यानी स्वामी विवेकानंद का भाई, अरविंद घोष का भाई बारीन्द्र कुमार घोष और राजनारायण बोस, ये सब आया करता था यहाँ पे और रुका करता था वैसे यहाँ पे, ठीक है। और स्वदेशी आंदोलन का उस समय समय था तो स्वदेशी आंदोलन को भी यहाँ प्रचार प्रसार किया करता था, ठीक है। चलिए, तो वही यहाँ लिखा हुआ भी हुआ है, ठीक है, कि राजनारायण बोस यहाँ आया करते थे, बारीन्द्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त आया करता था और स्वदेशी आंदोलन को यहाँ बल मिला इनके द्वारा, ठीक है, ये हो गया। अब दूसरे बात एक चीज और है, हाँ, ये अरविंद घोष देखिए, बारीन्द्र कुमार घोष देवघर के रोहिणी ग्राम में रुकाया करता था। और बेसिकली ये लोग का था कि, कि ये लोग के माँ थी, माँ इनका भागलपुर में किराए के एक फेमस वकील था, उसके किराए के घर में रहा करती थी और वो वहाँ रहती थी, तो अपने बच्चे को वो आपका देवघर के इलाका में रखती थी। और जो बारीन्द्र कुमार घोष का जो पढ़ाई लिखाई है वो आपका देवघर से ही हुआ था वैसे, ठीक है। और देवघर से प्राथमिक जो शुरुआती दौर का जो शिक्षा है वो देवघर से ही हुआ था। और देवघर में एक क्लब था आपका गोल्डन लीग था का ये, ठीक है, एक संस्था था गोल्डन लीग, तो उसी का वो सदस्य भी बने थे। और इस सदस्य और ये संस्था का काम क्या था कि विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना था और स्वदेशी वस्तुओं को अपनाने का पे लोग बल देता था। स्वदेशी वस्तुओं को अपनाने पे बल और विदेशी वस्तुओं को बाहर करने का बात करता था, ठीक है। कौन? Golden league. तो इस गोल्डन लीग का गोल्ड क्या? सोना, तो सोना का टाइप जो संस्था था उससे कौन जुड़ा हुआ है? तो बारीन्द्र कुमार घोष जुड़े हुए हैं। बारीन्द्र कुमार घोष कौन है? तो अरविंद घोष का भाई है, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। और दूसरा कि उसी काल में आपका अलीपुर बम कांड हुआ था आपका उसी समय में, ठीक है, 1908 के आसपास में है ये, ठीक है। और उसके बाद आपका उसी काल 1908 के आसपास में आपका अरविंद घोष का अरेस्टिंग हो जाता है। अब जब बंगाल में आपका अरेस्ट, कलकत्ता वगैरह में अरेस्टिंग होता है तो उसके बाद आपको उन्हीं चूंकि ये आते जाते रहते थे तो यहाँ पे भी उनके घर पे तलाशी लिया जाता है और तलाशी में उनके घर से आपका कुछ मतलब <clears throat> कुछ साहित्य का ये और कुछ बम वगैरह मिलता है। और बाकी लोग छुपा के बेसिकली एक कुआं के अंदर रखा करता था, तो कुआं के नीचे से भी बम को निकाल लिया गया, ठीक है। और सिल्स लॉज में उसी समय सब दोस्त यारी लोग रहता था वैसे, और वहाँ पे वो लोग रहता था। और बम वगैरह बनाया करता था और बाकी अगल बगल में जो पहाड़ी वगैरह था वहाँ पे जाकर बम को फोड़ के लोग परीक्षण किया करता था कितना ताकतवर बम बना है वगैरह नहीं बना है, ठीक है। तो सिल्स लॉज भी हो गया और जो उनके घर में क्या कहते हैं जहाँ पे बारीन्द्र कुमार घोष का जो क्या कहते हैं जो किराए पे लेकर रहा करते थे तो वहाँ पे भी उनका ये धावा पड़ता है, ठीक है। चलिए अब उसके बाद आते हैं कि कुछ चीज़ और हुआ था देवघर में, देवघर में ही है वैसे। और देवघर में बेसिकली एक चीज़ और हुआ था कि वहाँ पे सखाराम देवस्कर नाम का एक ब्राह्मण रहा करते थे और ये महाराष्ट्र के ब्राह्मण थे, ठीक है। और ब्राह्मण ये जो आए थे वो आपका इनका जो पूर्वज था वो आए थे, ये नहीं आए थे। और ये आए थे आपका अलीवर्दी खान के समय में। और जब याद कीजिए जब आपको सत्रह सौ सत्तावन में जो आपका विद्रोह हुआ था, ठीक है, उससे पहले देखिए तो आपका अलीवर्दी खान बंगाल में शासन किया करता था, ठीक है। सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला वगैरह का ये खेला था वैसे, उस समय वो हुआ था वैसे, ठीक है। तो अलीवर्दी खां जिस समय वहाँ पे शासन कर रहा था उसी समय आपका मराठा लोग आपका अठारह सौ चालीस बयालीस के आसपास में आपका यहाँ पे अटैक किया करता था, ठीक है। अब चूंकि उस समय अटैक किया करता था तो उसके साथ में ये जो सखाराम देवस्कर के दादा परदादा कोई भी कहिए वो आया हुआ था और आया हुआ था तो यहाँ पे वो रुका हुआ था, ठीक है। और जब देवघर के गांव में रुका हुआ था वहीं पे वो पैदा होते हैं सखाराम देवस्कर, और वे वहीं पे पलते बढ़ते हैं और वहीं पे एक मतलब वो कुछ किताब भी लिखते हैं, इसके लिए किताब सब आपका बंगाली में लिखे थे वैसे, ठीक है। और जो एक फेमस किताब है उस किताब का नाम है आपका देशेर कथा, ठीक है। वैसे बंगाली फुल बंग, बंगाली में कहिए तो देशेर कथा होना चाहिए था, लेकिन ये है देशेर कथा है, ठीक है, मतलब देश का कहानी कह लीजिए उसको, ठीक है। इधर आगे है ये, ठीक है। ये है देवघर में सखाराम देवस्कर, देवघर में रहते हैं और लेखक देशेर कथा नाम का किताब लिखते हैं, बंगाली में लिखते हैं, ठीक है। और इनका एक फेमस शिष्य था और फेमस शिष्य का नाम था आपका भूपेंद्र नाथ दत्त, ठीक है। और ये भूपेंद्र नाथ दत्त कौन है? तो यही आपका स्वामी विवेकानंद का भाई जो थे और यही तो देवघर में आते ही रहते थे, तो इनके शिष्य थे, ठीक है। तो सखाराम देवस्कर का शिष्य कौन है? तो स्वामी विवेकानंद का जो भाई है भूपेंद्र नाथ दत्त, वही इनका शिष्य भी थे, ठीक है। और उसी में आपको अठारह सौ उन्नीस सौ अठारह में आपका सेडिशन कमेटी का रिपोर्ट आता है और इसमें रिपोर्ट आता है कि कुछ लोग आके यहाँ पे क्रांतिकारी गतिविधि करता है, उसमें ये लोग का नाम आया था वैसे, ठीक है। तो इतना ही इतना था आपका देवघर के इलाका में या फिर संथाल परगना डिस्ट्रिक्ट में कह लीजिए वैसे, ठीक है। और या फिर एक चीज़ और कर सकते हैं, बस छोटा सा चीज़ है वैसे, बहुत बड़ा कोई इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा नहीं है, कि रोड्डा आर्म्स केस है यहाँ पे, इसका जो अपराधी लोग है वो संथाल परगना डिस्ट्रिक्ट से पकड़ाया था। अब तो रोड्डा आर्म्स केस क्या है कि कलकत्ता में एक बंदूक बनाने वाला का फैक्ट्री था, वहाँ पे कुछ चोरी वगैरह हुआ था, तो चोर लोग आके यहाँ पे रहता था वैसे, ठीक है। और तो यहाँ से वो लोग पकड़ा गया था, ठीक है, बस इतना ही और कुछ नहीं है वैसे इसमें, ठीक है। उसके बाद एक चीज़ और है कि जो काकोरी ट्रेन डकैती हुआ था आपको 1925 में ये हुआ था, ठीक है।
तो ये 25 में हुआ था और उसका जो कुछ कुछ जो लूटने वाला था, वो लोग आके आपका झारखंड के कुछ इलाका में रहा करता था। प्रॉपर जगह का नाम नहीं है, लेकिन झारखंड में लोग रहता था वैसे, ठीक है। और उसमें कौन कौन रहता था? तो अशफाकुल्ला खां, ठीक है, बहुत फ़ेमस नाम है, प्रफुल्ल चंद्र घोष और ज्योति पंत राय। ज्योति पंत राय, प्रफुल्ल चंद्र घोष और अशफाकुल्ला खां, ये तीनों रहता था आपका झारखंड के इलाका में मतलब छुप के रहा था ये लोग वैसे यहाँ, ठीक है। और उसके बाद है कि ये लोग जो मतलब संथाल परगना के इलाका में कुछ वैसा लोग भी रहा करता था जिसका विदेश से भी संबंध था, जो विदेश में जो क्रांतिकारी लोग था या क्रांतिकारी पार्टी था उससे भी संबंध था ये लोग का वैसे, ठीक है। जैसे कि आपका जर्मनी और जापान में एक पार्टी था आपका रिवोल्यूशनरी पार्टी, ठीक है, रिवोल्यूशनरी पार्टी मतलब क्रांति करने वाला पार्टी, ठीक है, तो उससे ये लोग का संबंध था कुछ क्रांतिकारियों का, ठीक है। बाकी अमेरिका में एक संगठन था आपका हिंदुस्तान एसोसिएशन, ठीक है, तो हिंदुस्तान एसोसिएशन से भी ये लोग का संबंध था, ठीक है। इसके हिंदुस्तान एसोसिएशन अमेरिका में मतलब भारत के बारे में मतलब अपना जो कॉन्सेप्ट मतलब कुछ प्रचार उचार ये वो करने के लिए मतलब बंग, कुछ बंगाली लोग गया था, वो लोग खोला था वैसे वहाँ पे, वैसे बंगाली स्टूडेंट लोग खास करके खोला था, ठीक है। तो ये हिंदुस्तान एसोसिएशन अमेरिका में था, जो कि आपका क्रांतिकारी गतिविधि थोड़ा बहुत कुछ प्रचार प्रचार या थोड़ा बहुत कुछ कर रहा था वहाँ पे। और बाकी रिवोल्यूशनरी पार्टी, जो कि रिवोल्यूशनरी पार्टी से कुछ हो सकता है, कुछ मदद आता हो या कुछ बुक्स वगैरह मिले या साहित्य मिले, कुछ मिलता था तो ये मिलता था। तो क्रांतिकारियों को मतलब झारखंड के क्रांतिकारियों तो विदेशी संबंध, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। तो इसमें कि दो हो रहा है, एक हिंदुस्तान एसोसिएशन जो अमेरिका वाला है, एक रिवोल्यूशनरी पार्टी, ये पार्टी है, याद कीजिएगा ये पार्टी है, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी। ये पार्टी कहाँ है? तो जापान और जर्मनी में ये पार्टी था वैसे, जिससे ये लोग का संबंध था किसका? सिंहभूम के कुछ क्रांतिकारियों का। ये दोनों सिंहभूम वाला क्रांतिकारियों से है इसका ये, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब लास्ट में आपको दो चीज बचता है, एक चीज आपका देवघर षड्यंत्र केस और दूसरा आपका गया षड्यंत्र केस, ठीक है। तो देवघर में बेसिकली आपका कुछ हॉस्टल में कुछ स्टूडेंट लोग रहता था छात्रावास में, तो वहां पे आपको कुछ हथियार मिल गया था और कुछ साहित्य वगैरह मिल गया था, ठीक है। मतलब अरे अरे मतलब हॉस्टल में चूंकि देवघर या रोहिणी ग्राम वगैरह देख ही रहे हैं कि कितना बम वगैरह मिल रहा है, कुछ क्रांतिकारी लोग रह रहा है, तो मे बी वहाँ पे कुछ क्या कहते हैं ये जांच वगैरह चलते रहता होगा। अब चलते रहता होगा, उसी में ये पकड़ाया था, ठीक है। और पकड़ाया था कि कुछ हथियार मिल गया था और कुछ साहित्य मिल गया था। पकड़ाने वाला कौन कौन था? तो वीरेंद्रनाथ भट्टाचार्य, सुरेंद्रनाथ भट्टाचार्य और तेजेश चंद्र घोष, ठीक है। वीरेंद्र और सुरेंद्र को याद करते हैं, तेजेश खास करके बहुत ये नहीं है, और ये कर सकते हैं वैसे, बहुत ज़्यादा वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे, ठीक है। हाँ, ये कर सकता है कि इसमें क्या हुआ था, तो देवघर षड्यंत्र केस में हथियार और साहित्य छात्रावास से पकड़ाया था वैसे, ठीक है, इतना ही इसमें ये है। और बाकी गया में एक लूट कांड हुआ था, और लूट कांड का जो करने वाला था, वो लोग आपको डाल्टनगंज आ गया था, मतलब पलामू का डाल्टनगंज, वहाँ से वो लोग पकड़ाया था डाल्टनगंज से। और ये था परमतनाथ मुखर्जी और गणेश प्रसाद वर्मा, ठीक है। शुरू में ही बोले थे कि ये गणेश चंद्र घोष से स्टार्ट और गणेश से स्टार्ट हो रहा है, गणेश से खत्म होगा। तो ये देखिए यहाँ गणेश प्रसाद वर्मा है, यहाँ से खत्म हो रहा है और ये किससे जुड़ा हुआ है, तो गया षड्यंत्र केस से जुड़े हुए थे, ठीक है। तो क्रांतिकारी गतिविधियों में आपका इतना ही हुआ था झारखंड में, ठीक है। और फिर अब नेक्स्ट वीडियो से देखते हैं कि अब गांधी युग मोस्ट पहले शुरू होगा और देखते हैं कि गांधी के काल में जो गांधी जो जी जब यहाँ आंदोलन करना शुरू कर देते हैं झारखंड मतलब पूरे भारत में, तो झारखंड में उनका आना होता है, तो वो वहाँ से शुरू करके देखेंगे आज़ादी तक कैसे कैसे क्या क्या गांधी जी के काल में आपका हुआ था वैसे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.